Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी मैं आप लोगों के संग अपना मॉर्निंग रूटीन शेयर कर रही हूँ। दिया स्कूल जा चुकी है और मैं रात को ना वेजिटेबल्स लेकर आई थी एक हफ्ते की। मैं ऐसे ही करती हूँ, अगर मौका लगता है ना लाल कुर्ती जाने का, जो घर के थोड़ा सा पास में ही मार्केट है, तो शाम के टाइम में गई थी, इतनी सारी मैं वेजिटेबल्स लेकर आई। तो थोड़ा सा मॉइस्चर होता है वेजिटेबल्स में, तो इस तरीके से ऐसे फैला देती हूँ मैं बेड पे, क्योंकि हम तो सो, सोते हैं सोफ़ा कम बेड पे, तो ये दीवान वाला खाली रहता है, तो इस पर फैला दी मैंने। और मॉइस्चर वगैरह भी निकल चुका है, दिया भी स्कूल से जा चुकी है, तो अब कमरा समेटना है, किचन समेटनी है, तो यहीं से मैंने कहा चलो स्टार्टिंग करते हैं। वेजिटेबल्स वगैरह इस तरीके के बॉक्सेस में लगा देती हूँ मैं। और मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देती हूँ कि ये जो क्लिप मैं आप लोगों के संग शेयर कर रही हूँ, ये जो चीज़ें, जो हादसा हमारे साथ हुआ है उससे पहले की हैं और ये रूटीन मैं शेयर कर रही हूँ। इसके आगे मैं अपनी अमेज़ोन की जो वीडियो है वो शेयर करूँगी, अपनी शॉपिंग शेयर करूँगी। मेरे लिए ना काम करना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि आप सब जानते हो मेरा अर्निंग का सोर्स है ये यूट्यूब चैनल, और काम तो हमें करना ही है, चाहे हमारे साथ कुछ भी हो जाए, जो हमारा कमिटमेंट है वो हमको पूरे करने ही करने हैं। तो आज मैं वीडियो ये शेयर कर रही हूँ। काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं, दीदी अपडेट दो, अपडेट दो, कहाँ हो, कैसे हो, बहुत वरीड है मेरे लिए। काफ़ी सारे लोगों ने नेगेटिव नेगेटिव कमेंट्स भी किए, जो कि बिल्कुल बेदिमाग के लोग होते हैं ना, जिनको कुछ समझ में नहीं आता, जिनको मतलब एक इंसानियत नहीं होती ना जिनके अंदर, वो ही ये सारे चीज़ें करते हैं। तो बहुत सारे नेगेटिव कमेंट भी आए, तो उनको तो मुझे कुछ भी नहीं बोलना है, क्योंकि नहीं समझ सकते कुछ लोग, तो बिल्कुल भी नहीं समझ सकते, है ना, कुछ नहीं समझ सकते, ना ही उनको समझाना चाहिए। मेरे घर वाले, खुद के मेरे जो घर वाले हैं, वो अपनी आईडी से मेरे खिलाफ नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं मेरे खिलाफ। और इतना कुछ करने के बाद भी मुझे समझ में नहीं आता, मतलब किसी को बिल्कुल जान से मारने की कोशिश करने के बाद भी आपका ईगो जो है ना सेटिस्फाइड नहीं हो रहा। आपने क्राइम किया, ठीक है, उसके बावजूद भी आप और क्राइम करते जा रहे हो, धमकियां दे रहे हो, गलत गलत एलिगेशन लगा रहे हो, सब चीज़ें कर रहे हो। और आपने सोचा था कि शायद आपने बहुत अच्छा काम किया, आपने बहुत गलत किया है, आपको आगे चल के पता चलेगा कि आपने क्या किया है। अच्छी चीज़ें नहीं थी ये जो जो भी हुई और जिस तरीके से हुई। किसी की लाइफ पे आप कंट्रोल नहीं कर सकते हो, नहीं कर सकते हो। आप किसी को नहीं बता सकते कि आपको किससे बोलना है, ठीक है, और आप इस तरीके से दुश्मनी नहीं निकाल सकते। धमकियां दी आप लोगों ने, मुझे टॉर्चर किया, लगातार 20 मार्च से मेरे साथ चीज़ें चल रही थी। मैं नहीं बताती यूट्यूब पे क्योंकि मेरे को नहीं बतानी थी, इनडायरेक्टली मैंने बताई है। और जो क्लोज़ वन थे यूट्यूब से जुड़े हुए लोग, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनको सारी चीज़ें पता थी, तो उनको तो पता था कुछ ना कुछ हमारे संग बड़ा होना है, पता थी लोगों को चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें पता थी कि हमारे संग बड़ा होना है।
और मुझे भी पता थी ये सारी चीज़ें कि मेरे साथ होनी है, क्योंकि संडे के टाइम पर मेरे जीजा जी, मेरी बहन और मेरी मम्मी मुझे घर में बैठ के धमकी दे के गई थी कि बिल्कुल बर्बाद करके रहेंगे हम। घर में बैठ के मुझे धमकी दे के गई थी। मुझे पता थी कुछ चीज़ें होनी है। उसके बाद कोशिश की गई उस लड़के के संग, चार तारीख को भी ड्रामे किए गए, वो भी मैंने शेयर नहीं किए। अब ये छः तारीख को जो चीज़ें हुई है ये आती थी, ये आती थी और उसके बाद भी चीज़ें चल रही हैं, अभी तक चीज़ें चल रही हैं। जो जो इन्वॉल्व हो रहा है, जो जो चाहे अपनी मर्ज़ी से जुड़ा हो, चाहे तुम मोहल्लेदारी की वजह से जुड़े हो, तो अब कुछ नहीं हो सकता। तुम थे ना, वही बहुत बड़ी चीज़ है और बहुत गलत की है चीज़ें। आगे मैं क्लिप जो मैं दिखा रही थी लाइव में वो सब चीज़ें भी शेयर करूँगी। अभी इस वाले व्लॉग में मैं कुछ भी शेयर नहीं कर रही, मैं सारी वो क्लिप भी शेयर करूँगी। और वो लड़के लड़के के साथ भी, लड़के की जो भी वीडियो है, जो मेरा दोस्त है, मैं वो सारी वीडियो भी शेयर करूँगी। बहुत सारे लोगों को सच्चाई पता ही नहीं थी। इन लोगों ने बोला इन्होंने हमें पकड़ा पकड़ा पकड़ा। हम रोड पे आ रहे थे चल के, अपने अपने व्हीकल पे थे, हम रोड पे आ रहे थे। रोड पे आने का मतलब क्या है कि हमें दस लोग देख रहे हैं, हमें पता है हमें देख सकते हैं, और हम घर तक आते, साथ साथ आते हैं हम घर तक। मैं अपनी फ्रेंड के साथ थी, मैं अपनी बच्ची के साथ थी, और हम कोई पब्लिक पब्लिक प्लेस से हट कर नहीं थे कि हमें कहीं मंदिर में पकड़ा हो या हमें पार्क में पकड़ा हो या हमें कहीं होटल में पकड़ा हो। पकड़ना क्या होता है अलग से, पता है ना आप लोगों को गलत चीज़ों का क्या मतलब होता है। तो हम तो अपने घर आ रहे थे, हमें घर आते वक्त पकड़ा। कैसे पकड़ा? मार के भागे हो आप लोग और भाग गए। आप सही थे तो आप रुकते हैं ना वहाँ पे। आप वीडियो में आपकी वॉइस आप धमका रहे हो, गाड़ी में डाल के जाने की भी बात कर रहे हो आप। कोई बात नहीं, चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, आज नहीं कल नहीं परसों क्लियर हो जाएगी। जो गलत है वो गलत है। और मुझे इतने सारे गंदे गंदे जो लोग कमेंट कर रहे हैं, दो बच्चों के बाप से लगी है, ऐसे लगी है, वैसे लगी है, उन सबको भी थोड़े टाइम बाद आंसर मिल जाएंगे। और इन्वॉल्व उसकी वाइफ भी है, इन सारे मैटर में उसकी वाइफ भी इन्वॉल्व है। तो मतलब अपने पति को पिटवाना मतलब आपका हो जाएगा? आप किसी इंसान को टॉर्चर करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे और आप सोचोगे कि वो आपके बन के रहे, तो ऐसा तो देखो पॉसिबल नहीं होता ना। शुरू से इंसान मतलब इतनी सारी चीज़ें सहता रहेगा, सहता रहेगा, तो कभी तो हर चीज़ का मतलब अंत होता है ना। तो let's see. बाकी बहुत सारे लोगों का मेरे को सपोर्ट है, बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया है, बहुत अच्छे अच्छे सजेशन दिए हैं, बहुत लोग बहुत लोग साथ में हैं जो चीज़ें फेस करते हैं। मेरे जैसी ना बहुत सारी लेडीज़ हैं, बहुत सारी लेडीज़ हैं जिनके मायके वाले ना कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। मैं तो चलो अकेली हूँ, मैंने देखा है ससुराल में भी जो लड़कियाँ होती हैं ना, उनके माँ बाप उनको कंट्रोल करके चलते हैं। वो लड़कियाँ कभी ना अपना घर ढंग से बसा नहीं पाती हैं, जो अपने मायके वालों के कहने पे चलती हैं वो बसा ही नहीं पाती।
वो सिर्फ और सिर्फ घर पे घर पे डिपेंड रहती हैं, बताना है घर पे, ससुराल में कोई बातें हो गई फटाफट से बतानी है। और मैं एग्जांपल के तौर पे मैं अपनी बहन को ही ले लेती हूँ, वो छोटी छोटी चीज़ें बताती है और वो वो अच्छी है क्योंकि वो इधर की उधर अगर करती है तो वो अच्छी है, लेकिन मैं, मेरे बस का नहीं है, मेरी लाइफ है, मेरे को ना तो अपनी लाइफ में अगर कुछ बुरा भी हो रहा है मैं उस चीज़ की शिकायत भी नहीं करती हूँ, मैं एक हेल्प ही लेना पसंद नहीं करती हूँ अपने घर वालों से। अब तो चलो ये सारी चीज़ें हो गई, मैं वैसे भी कभी दुखड़े नहीं रोती थी, इतनी चीज़ें मेरे साथ, इतने बड़े बड़े हादसे मेरे संग हो गए, मैंने कभी दुखड़े नहीं रोए हैं, मैंने सारी चीज़ें अकेले अकेले फेस की है। बहुत मुश्किल होता है करना, लेकिन मैंने सीखी हैं चीज़ें। मेरे भी हस्बैंड कोई बहुत अमीर नहीं थे, मैंने बहुत सारी चीज़ें अपनी अपनी तरीके से की है, खुद से की है। ये जो चीज़ें मैंने बनाई है ना, मैंने खुद से बनाई है, किसी ने मेरे लिए कुछ नहीं किया है, मुझे किसी ने रास्ता नहीं दिखाया है। मैं खुद यूट्यूब पे आई थी, मेरा मजाक बनाया गया था जब मैं यूट्यूब पर आई थी, बहुत मेरा मजाक उड़ाया गया, लेकिन और तब भी मैंने सिर्फ मेहनत की है, मैंने अपना बेस्ट दिया है इस चैनल पे। लोगों को लगता है कि शायद मैं काम पे जाती हूँ नहीं दिखती तो मेरे घर वाले, मेरे मायके वाले मेरे खर्चे उठाते हैं, बट ऐसा नहीं है। मैं 2019 से जो है कमा रही हूँ और बहुत अच्छा कमा रही हूँ और अपना घर बहुत अच्छे से चला रही हूँ, मैं किसी पे डिपेंड नहीं हूँ।
तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों के संग शेयर कर देती हूँ अपनी बहुत ही प्यारी सी छोटी सी शॉपिंग जो कि मैंने की है अगेन अमेज़ोन से। अमेज़ोन से मैं बहुत सारी शॉपिंग करती रहती हूँ और आप लोगों के संग शेयर करती रहती हूँ। अभी भी मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि अमेज़ोन पे जो है अल्टीमेट ब्रांड सेल जो है चल रही है, जो पाँच जुलाई से स्टार्ट होके आज यानी कि नौ जुलाई तक चलने वाली है। अगर आप अभी शॉपिंग करते हो तो आपको मिनिमम फिफ्टी परसेंट का और साथ ही साथ एक्स्ट्रा फाइव परसेंट का ऊपर से ऑफ ज़रूर मिलेगा और टेन परसेंट तक का कैशबैक आपको मिल जाएगा अगर आपने प्राइम मेंबरशिप ले रखी है। प्राइम मेंबरशिप आप ज़रूर लीजिए अगर आप अमेज़ोन पे खूब सारी शॉपिंग करते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जो है बेनिफिट्स हैं। तो जल्दी से प्राइम मेंबरशिप लीजिए। मैं आप लोगों के संग अपनी शॉपिंग जो है शेयर कर देती हूँ और मैं जितनी भी चीज़ें आप लोगों को दिखाऊंगी सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। आप लिंक पे क्लिक करके ईजिली उन प्रोडक्ट को जो है बाय कर सकते हो। और साथ ही साथ जो है मेरी जितनी भी आज तक की शॉपिंग है जो मैंने की है उन सब का लिंक भी जो है मैं अपने होल स्टोर के लिंक में प्रोवाइड करवा दूंगी। तो होल स्टोर का लिंक भी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जल्दी से दिखा देती हूँ शॉपिंग। सो फर्स्ट मैं दिखा देती हूँ, मैंने मंगवाया है ये Garnier Skin Naturals का pure charcoal black serum mask, जो कि है सल्फेट फ्री, पैराबेन फ्री और बायोग्रेडेबल शीट मास्क है। ये वेगन फार्मूला के साथ मिलता है। इसको आपको जस्ट पंद्रह मिनट अपने फेस पे अप्लाई करना है और बस कुछ नहीं करना।
बहुत अच्छे से आपका फेस क्लीन हो जाएगा। गर्मियों के टाइम पर बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है फेस पे, बहुत ज़्यादा मतलब पिंपल की प्रॉब्लम हो जाती है और भी बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम हो जाती है सिर्फ और सिर्फ स्वेटिंग की वजह से। तो उस टाइम के लिए बेस्ट है ये। और साथ ही साथ मैंने L'Oreal Paris का ये innovation glycolic bright glowing daily cleanser foam वाला जो है मैंने ये मंगाया है, क्या कहते हैं इसको, फेस वॉश। थोड़ा सा ना मतलब भूल जाती हूँ कि मैं मंगा के क्या मतलब क्या मंगाया मैंने। ये आपकी स्किन को अच्छे से एक्सफोलाइट करेगा और ग्लोइंग स्किन देगा आपको, तो आप इसको मंगा सकते हो। जो आपकी डेड स्किन है ना उसको भी जो है रिमूव करेगा, डलनेस को रिमूव करेगा। और L'Oreal Paris का ये मुझको जो है बहुत कम दाम में पड़ा था, इस पर तीन सौ उनतीस रुपये प्रिंट है, लेकिन मेरे को ये सेल के टाइम पर बहुत कम प्राइस में मिला है, तो आप भी मंगा सकते हो ये। और मैंने एक लाइनर मंगाया है लैक्मे आइकॉनिक का आई लाइनर, जो कि मेरा फेवरेट वाला है। ये थोड़ा सा शाइनी होता है तो लगने के बाद ना दिखता है, अलग से दिखता है और काफ़ी टाइम तक टिके रहता है। वाटर प्रूफ है और ट्वेंटी फोर आवर तक जो है लगा रहता है, लेकिन इतना कौन लगाता है, बीच में फेस वॉश भी करना पड़ता है। Smudge Proof है और जो इसका ब्रश है ना, मतलब उसकी जो टिप है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल है, वाटर प्रूफ है, मैं बता ही चुकी हूँ, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ मैंने लैक्मे का ये Peach Milk Moisturizer मंगाया है। मॉइस्चराइज़र प्लस राइज़र है ये। इसमें आपको SPF 24 भी मिल जाता है, विटामिन ई भी है, तो आप इसको जैसे धूप में बाहर निकलते वक्त भी अप्लाई कर सकते हो। अच्छा है ये, लैक्मे का है तो अच्छा है ये। और इसकी फ्रेगनेंस तो बहुत ही अच्छी है, मेरे दिया यूज़ करती है, मतलब मेरे लिए मैंने मंगाया था इसको, जब भी मौका मिलता है ना तो ये लग जाती है। तो ये आपकी जो स्किन को है प्रोटेक्ट करता है। इसमें पीच मिल्क जो है फार्मूला है, तो अच्छी होती है ये सारी चीज़ें हमारी स्किन के लिए। और मैंने एक नेल पेंट मंगाया है जो कि मेरा फेवरेट वाला कलर है, मैं बहुत लगाती थी, तो मुझे अब भी जैसे मैं स्क्रॉल कर रही थी चीज़ें कि मुझे क्या मंगानी है, क्या मंगानी है, किसके प्राइस कैसे कैसे कम है, तो ये मैंने मंगाई है शुगर पॉप की। और पता है ये जस्ट हंड्रेड रुपीज़ के अंदर है और कोई डिलीवरी चार्जेस भी नहीं लगे हैं, इतने ही कम पैसों की चीज़ें मंगाने पे भी। तो आप भी मंगा सकते हो। पता नहीं कौन सा कलर कहलाता है ये, लक्यूअरस पता नहीं कुछ करके। तो शुगर पॉप का ब्रांड है, तो काफ़ी टाइम तक जो है लगा रहता है, बहुत आसानी से नहीं छूटता। ये वाला मेरा जो नेल पेंट है ना, अब भी थोड़ा सा ये अजीब सा दिख रहा है, लेकिन ये भी काफ़ी टाइम तक टिका रहता है। और एक मैंने ये मंगाया है Lacto Calamine का बॉडी वॉश, जो कि वन परसेंट सलाइसिलिक एसिड के साथ आता है। इसके अंदर आपको Aloe Vera भी मिल जाता है, साथ ही साथ ये जो कुछ बिट्स होते हैं ना, स्क्रबिंग बिट्स, वो भी आपको मिल जाएंगे, तो जिससे कि आपकी स्किन ना काफ़ी हद तक जो है जैसे डेड स्किन होती है वो रिमूव हो जाएगी। रिड्यूस करता है ये आपकी बॉडी के जो एक्ने वगैरह होते हैं ना, काफ़ी मतलब छोटे छोटे से पिंपल्स वगैरह से होते हैं, जो कि मतलब बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम है, उसको पता नहीं कौन सी स्किन कहते हैं, मुझे याद नहीं आ रहा, मतलब कुछ तो बोलते हैं उस स्किन को। तो छोटे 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 बहुत बारीक बारीक से Black Black से होते हैं, जो आप कितना भी मतलब बॉडी को वॉश कर लो, नहा लो, तो वो रहते ही रहते हैं। तो ये उनको रिमूव करने में हेल्प करेगा, रिड्यूस करता है, बहुत कम कर देता है। तो आप इसको मंगवा सकते हो। ये ऑल स्किन टाइप है, ढाई सौ एम एल का मैंने मंगवाया है, पैराबेन फ्री है, डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड है, तो Lacto Calamine का प्रोडक्ट है, तो ट्रस्टेड तो है ही, मंगा सकते हैं आप लोग। तो ये मेरी छोटी सी शॉपिंग थी जो कि मैंने अमेज़ोन से की थी। लिंक मैं जैसे कि आपको बता ही चुकी हूँ, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दी है। साथ ही साथ सेल के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है, तो सेल का भी फ़ायदा उठाइए और फटाफट से जाइए शॉपिंग कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना, फैमिली का ध्यान रखना और बच्चों का खास तौर पर ध्यान रखिएगा। Bye bye.